नमस्कार में आयुशी और आप देख रहे हैं डेली इंसाइडर उत्तर प्रदेश विधान सभाद चुनाव 2022 से पहले कॉंग्रिस छोड़ कर समाजबादी पार्टी में शामिल होने वाले इम्रान मसूद ने फिर पाला बदल लेया है बुद्वार को उन्होंने बस्पा की सद्सता ग्रहन कर ली इसके बाद बस्पा सुप्रीमू मायावती ने उन्हें आशिरवाद देते हुए एक फोटो शेयर की साथ ही ट्वीट किया कि उत्रप्रदेश वह खास कर पशिमी यूपी की राजनीती में इम्रान मसूद एक जानब पहचाना नाम है जिन्होंने आज अपने करीबी सहयोगियों के साथ मुस्य मुलाकात की और वो समाजवादी पार्टी छोड़कर अच्छी नियत वो पूरी दमदारी से काम करने के वादे के साथ ब्यस्पी में शामिल हो गया जिसका तहे दिल से स्वागत है बस्पा में शामिल होने के बाद इम्रान ने कहा कि जिस प्रियोग के लिए कॉंगरिस छोड़कर सपा में गये वो विफल हो गया आज एतियासिक दिने मैं अमारी नेता अदनी बहन जी के सब्सक्राइब करके में बहुजन समाज पार्टी की सदस्यता देने में ने तैयारी आगे कि इसलिए विदान सभा में जो हमने किया और यो प्रियोग विदान सभा में करने के लिए हम कांगरिस छोड़कर के आये वोग पुरी तरह से विफल हुआ, बहुजन समाज पार्टी के अलावा कोई विकल्ब दिखाई नहीं देता, चुक्छे बहुजन समाज पार्टी का ही वोट बैंक ऐसा है, जिसके साथ मिल करके हम उक्तर प्रदेशकंदर एक मस्दूत विकल्ब भार्ती जिलता पार्टी का समाजबादी पार्टी को इस तरीके से वोट पड़ने का काम हुआ, हमने हमारे समाज ने एक तरफा वोट डालने का काम किया, उसके बाद भी रिजल्ट जीरो आया, तो हमें ऐसा वोट चाहिए कि हम साथ मिल करके एक टाकत बनने का काम करें, और वोजन समाज पार्टी के समाज पार्टी को जटका देते हुए, आज बहुजन समाज पार्टी का दामन थाम लिया, पस्टमी यूपी से बड़े नेताओं की सुची में सुमार इमरान मसूद, आसपास के छेत्रों के भी बड़े नेता माने जाते हैं, सहारन पूर कहें या पस्टमी यूपी के कई ऐसे जिले हैं जहां पर माना जाता है कि उनका वर्चस वो काफी माइने रखता है, इसी को लेकर के आज इमरान मसूद ने अपना बयान भी जारी किया और ये भी कहा कि समाजवादी पार्टी में जो उनको वजूद मिलना चाहिए था, जो जगह मिलनी चाहिए थी, वो नहीं मिली, लिहाज़ा उन्होंने बहुजन समाज़ पार्टी का दामन थाम लिया है, कैमा परसंद बावुलाल के साथ, शिरुकताप सिंग, डेली इंसाइडर, लाखनौ यूपे और देश दुनिया की तमाम ताजातरीन ख़वरों के लिए, गूगल प्लेश टूर से आज ही डाउनलोड करें, हमारा तेजी से उभरता न्यूज आप, डेली इंसाइडर